Everyone, welcome back to my channel. आज मैं बच्चों के लिए लेकर आई हूँ आटे के लड्डू, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, protein se bharpur होते हैं। अगर बच्चा इसको खाएगा तो बच्चों का वज़न भी बढ़ेगा। को बनाना काफ़ी ज़्यादा इजी है। लड्डू को बनाने के लिए यहाँ पर हम शुद्ध घी लेंगे। इंग्रेडिएंट मैंने पहले ही लिख दिए हैं सारे, तो आप उसको देख सकते हो। सबसे पहले हम जो dryfruits हैं उनको फ्राई कर लेंगे। मैंने यहाँ पे dryfruits को जो है कट करके फ्राई कर रही हूँ। अगर आप पूरा लेना चाहते वैसे भी कर सकते हैं और बाद में आप मिक्सी में ग्राइंड कर लें। अगर बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो एकदम आप महीन पीस सकते हैं और आटे के लड्डू में मिक्स कर सकते हैं। और अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है, ईज़िली खा सकता है, तो आप ऐसे भी डाल सकते हो। ये बच्चे तो खा ही सकते हैं लड्डू, बड़े भी खा सकते हैं, काफ़ी टेस्टी होते हैं। dryfruits को आप हल्का ब्राउन कर लें। जब आपकी ये जो dryfruits हो जाएं इनको तो एक बाउल में निकाल लें। उसके बाद फिर हम आटे को जो है घी में भूंजेंगे। तो आटे को भूंजने के लिए सब यहाँ पर मैंने लगभग आधा किलो आटा लिया है और उसको हम बहुत ही मीडियम गैस पर, जितनी मीडियम गैस होगी उतना ही टेस्ट अच्छा आएगा। यहाँ पर मैंने आटे को लगभग आधा घंटा भूंजा है और बहुत ही स्लो गैस पे भूंजा है, बहुत ही हल्की गैस पे भूंजा है, तभी लड्डुओं का स्वाद आएगा। तो आप भी ऐसे ही करिएगा, इसको हल्की हल्की गैस पर भूनते रहिए। मैं इसमें घी लगभग मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम घी डाला है। आधा किलो जो आटे में ढाई सौ ग्राम घी मैंने, ढाई सौ से भी क्या, मैंने लगभग तीन सौ ग्राम घी डाला है। और फिर उसकी मैं अच्छे से भुंजाई करूँगी। घी कम नहीं होना चाहिए, जितना ज़्यादा घी होगा उतना ही जो लड्डू हैं उसकी मुट्ठी बनेगी, अदरवाइज़ लड्डू जो है प्रॉपर नहीं बनेंगे, शेप में नहीं आएंगे। तो घी आप जितना ज़्यादा डालेंगे उतना ही अच्छा है और बच्चों के लिए भी काफ़ी हेल्दी होता है। और यहाँ पर मैंने देसी घी का यूज़ किया है, आप भी देसी घी में बनाएं तो स्वाद भी लड्डुओं का काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा। लगभग मेरा जो आटा है वो ब्राउन होने लगा है और इसको डार्क ब्राउन तक हम भूंजेंगे। मैंने लगभग यहाँ पे दस मिनट आटा भूंजा है और यहाँ पर मैंने थोड़े पिसे हुए dryfruits डाले हैं। मैंने मिक्सी में इसको ग्राइंड कर लिया है, पिसे हुए dryfruits मैं डाल रही हूँ यहाँ पर। और फिर से इसको आटे के साथ अच्छे से भूंजेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में हम dryfruits को आटे के साथ नहीं भूंजेंगे कि जो dryfruits हैं वो जल्दी जो है भुन जाते हैं। तो इसलिए मैंने लगभग दस मिनट आटे को भूंजा है। उसके बाद पिसे हुए dryfruits को मैंने आटे में डाले हैं और साथ में भूंजेंगे। आटा लगभग डार्क ब्राउन होने लगा है। जब थोड़ा अच्छे से भुन जाएगा इसको फिर हम एक आ, किसी फैले हुए बर्तन में निकाल लेंगे आटे को। ध्यान रखें आटा लगा लगे नहीं नीचे से गैस पर, तो आप लगातार इसको भूनते रहिए, इसको डाल के छोड़ना नहीं है, आपको देखना है। अभी घी मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने यहाँ पर और थोड़ा सा घी बढ़ाया है। साथ में जब मैं लड्डू बनाऊंगी तो वहाँ पर भी मैं थोड़ा सा घी डालूंगी।
अब जो है, क्योंकि मेरा जो आटा लगभग हो चुका है, इसको मैं जो एक किसी बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र करूँगी। देख सकते हो आप, ब्राउन होने लगा है आटा और अच्छे से भुंज गया है तो मैंने एक बड़े बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। अब मैं जो यहाँ पर पिसी हुई चीनी का यूज़ करूँगी, आप खड़ी चीनी मत डालिए क्योंकि वो ईज़िली इसमें मिक्स नहीं हो पाएगी, उसके दाने लगेंगे। तो आपको यहाँ पे पिसी हुई चीनी डालनी है। पिसी हुई आप मिक्सी में ग्राइंड भी कर सकते हैं, मैंने भी मिक्सी में ही ग्राइंड की है क्योंकि अभी आटा बहुत गर्म है तो इसको हम किसी कंचली के सहायता से, हेल्प से इसको चलाएंगे क्योंकि गर्म है तो आप छू भी नहीं सकते हो ऐसे। और इसके बाद यहाँ पे जो मैंने पहले dryfruits जो फ्राई किए थे वो इसमें हम मिक्स कर देंगे। चीनी भी अच्छे से मिक्स कर रहे हैं हम। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, अगर जो कम खाता है वो कम डाले, जो ठीक ठीक खाता है तो अपने अकॉर्डिंग आप चीनी ले सकते हो। मैंने आधा किलो में लगभग 300 ग्राम चीनी डाली है और यहाँ पे मैंने dryfruits मिला दिए, इलायची डाल सकते हैं और यहाँ पे किशमिश का मैंने यूज़ किया है। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद थोड़ा सा मैं यहाँ पे घी भी ऐड करूँगी क्योंकि मुझे मुट्ठी बनानी है, जो गोल गोल लड्डू बनाने हैं। अब थोड़ा सा मैं जब हल्का सा हो गया है ठंडा बहुत, क्योंकि गर्म था मैं छू नहीं पा रही थी, अब थोड़ा सा ठंडा हो गया। अब इसका मैं लड्डू बनाना शुरू करूँगी। जो लड्डू हैं बहुत ठंडे पे नहीं आपको बनाने हैं, जब थोड़ा गर्म होगा तभी आपको बनाना, अदरवाइज़ लड्डू सही से बनेंगे नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं मेरी जो पिन्नियाँ हैं वो रेडी हो चुकी हैं और बच्चे इसको बहुत ही मन से खाते हैं। अगर बच्चा एक भी खा लेगा पूरे दिन में तो काफ़ी अच्छा है बच्चे के लिए।